Hello everyone, welcome to Cherry Aspirant. तो Delhi Public School Dhanbad ने अपना Teachers का Vacancy निकाला है। तो जो भी इंटरेस्टेड है दोस्तों वो 2023 में Delhi Public School का टीचर बन सकते हैं। तो अभी हम बात करने वाले हैं Delhi Public School Dhanbad ने जो Teachers की Vacancy निकाली है उसका क्वालिफिकेशन क्या है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, उसका एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है। साथ ही हम ये बात करेंगे कि किस किस पोस्ट पर Vacancy आई है, जैसे कि TGT, PGT और PRT तीनों को लेकर, और इसके साथ साथ वाइस प्रिंसिपल और हेडमिस्ट्रेस का भी देखेंगे कि इसके क्या क्या Delhi Public School Dhanbad यानी कोई भी डीपीएस का किस तरह से इसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एसेंशियल क्वालिफिकेशन रहता है, और इसका पे बैंड भी देखेंगे कि कितना सैलरी किसके आसपास मिलता है दोस्तों, और साथ ही देखेंगे कि कब से अप्लाई करना है आपको और कब तक डेट है अप्लाई करने का। ठीक है, तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ। मेरा नाम है चिरंजीवी और आप देख रहे हैं cherry aspirants. तो सबसे पहले मैं आपको Delhi Public School से मिलाता हूं जो कि धनबाद के कार्मिक नगर में स्थित है। तो आप देखेंगे अब अपने स्क्रीन पे। तो ये है दोस्तों Delhi Public School Dhanbad, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, और ये पूरा Delhi Public School Dhanbad का पूरा बिल्डिंग है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा कार्मिक नगर आईएसएम पोस्ट ऑफिस पड़ता है, पोस्ट इनका आईएसएम है, ठीक है, आई कार्मिक नगर में ये है। तो अगर इसकी लोकेशन की बात की जाए तो ये आईआईटी अगर आप गए हो तो ठीक है, नहीं गए हैं तो आईआईटी धनबाद जो है, जिसे आईएसएम धनबाद भी कहते हैं, ठीक है, वो आपके उसके जस्ट आगे कार्मिक नगर यानी पीके राय कॉलेज के जस्ट आगे है ये Delhi Public School Dhanbad. यहाँ पर इसका पूरा बिल्डिंग आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से है। ये पूरे धनबाद का टॉप मोस्ट अच्छे स्कूल में से एक है। पूरे पेरेंट्स लाइन लगाए फिरते हैं, फिर भी फॉर्म ठीक से नहीं मिलता, या बच्चों का एडमिशन के लिए यहाँ बहुत ही पापड़ बेलने पड़ते हैं। ये पेरेंट्स से अच्छा कौन जान सकता है। मैं यहाँ पर गया हूँ इसीलिए मैं जानता हूँ इसके बारे में अच्छा खासा। तो चलिए अब इसके बारे में हम बात करते हैं कि क्या क्या रिक्रूटमेंट का प्रोसेस है और क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन है। तो दोस्तों हम आ गए हैं इस पीडीएफ पे, और यहाँ पर अभी हम लोग देखेंगे सबसे पहले सीरियल नंबर वन में कि क्या-क्या ये रिक्रूटमेंट का प्रोसेस है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या-क्या है, ठीक है। तो इससे पहले आपको यहाँ पर एक बोल्ड लेटर से ब्लैक कलर से देखने को मिल रहा होगा। देखिए सिचुएशन वैकेंट के बाद नीचे लिखा हुआ कि application are invited from the trained teachers with C TET and J TET, मतलब जिन्होंने ctet पास करा है उनके लिए ही ये Vacancy है, जिन्होंने जे टेट पास करा है उनके लिए ही ये Vacancy है। जे टेट मतलब झारखंड टेट की बात कर रहा है, ctet तो आपका सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, जो कि अभी आप जानते ही होंगे अगर आप टीचर का तैयारी कर रहे हो या फिर बीएड कर रहे हो तो, ठीक है, कि ctet क्या होता है। तो अब हम आगे देखते हैं, अगर आप ctet या जे टेट नहीं भी हैं तो आप कम से कम इसको देखकर ये पता लगा सकते हैं कि क्या-क्या इसका रिक्रूटमेंट होता है, क्या-क्या क्वालिफिकेशन मांगा जाता है, ताकि आपको आगे आने वाले समय में पहले से फुलफिल करके रखें और ये सब सब आपके पास अगर है तो आप इस टीचर बनने के लिए डीपीएस में एलिजिबल हो पाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि वाइस प्रिंसिपल का क्या रिक्रूटमेंट के लिए क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन रहता है। तो वाइस प्रिंसिपल के लिए यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, यानी पीजी होना चाहिए। पीजी किसी भी सब्जेक्ट में, आपका एमए हो, एमकॉम हो या फिर एमएससी हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। साथ ही आपके पाँच साल के वर्किंग एक्सपीरियंस किसी भी गुड रेपुटेड पब्लिक स्कूल में होने ही चाहिए, ठीक है। और सेम कैपेसिटी, सेम कैपेसिटी मतलब कहने का ये मतलब है कि आपका पाँच साल का वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर work experience of any DPS are will be prepared, मतलब पहले से अगर वो डीपीएस में अगर काम कर रहा है, ठीक है, प्रिंसिपल के पद पर या फिर पी, पीजीटी टीचर के पद पर पाँच साल से, तो उसको और भी प्रेफरेंस दिया जाएगा। चलिए दो नंबर में बात करते हैं हेड मिनिस्ट्रेस की। तो हेड मिनिस्ट्रेस में क्या क्वालिफिकेशन है? तो हेड मिस्ट्रेस में आपका है पोस्ट ग्रेजुएट, इसका भी पीजी है, यानी एमए, एमएससी, एमकॉम तीनों में से कोई भी, और इसमें एक मिनिमम तीन साल के वर्किंग एक्सपीरियंस होने ही चाहिए। साथ ही अगर वो डीपीएस में काम कर चुकी है पहले, ठीक है, हेडमिस्ट्रेस के पद पर, तो आप या फिर किसी पीजीटी पीजी टीचर के पद पर, ठीक है, तीन साल का, तो उनको प्रीफर्ड किया जाएगा। डीपीएस मतलब कोई भी Delhi Public School या फिर Dhanbad Public School, इस तरह का कुछ है अगर काम कर चुके हैं तो उनको प्रीफर्ड किया जाएगा। यहाँ पर मेनली Delhi Public School के बारे में ही बात की जा रही है, तो कहीं पर भी। अब अगर आगे आते हैं हम लोग तीन नंबर पे, तो आपको देखने को मिलेगा TGT टीचर। तो TGT टीचर की अगर बात करें दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए इंग्लिश का, एसएसटी का, एसएसटी में ज्योग्राफी का, ना कि आपका हिस्ट्री और पॉलिटिकल, ठीक है, इसकी बात नहीं की जा रही है, एसएसटी में ज्योग्राफी की बात की जा रही है। तो देखिए यहाँ पर एसएसटी में ज्योग्राफी, हिस्ट्री, फिजिकल एजुकेशन, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएट Teachers और एमपीईएड, ये सब होने ही चाहिए। मतलब ये सब सारे Teachers की ज़रूरत है अभी Dhanbad Public School को। और साथ ही हम देख पा रहे हैं कि आप देखिए यहाँ पर क्वालिफिकेशन के लिए और क्या चाहिए, तो आप देख रहे होंगे कि फाइव इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस होना ही चाहिए किसी भी रेपुटेड स्कूल में सिमिलर कैपेसिटी के साथ। मतलब आप TGT के पद पर अगर आप किसी दूसरे स्कूल में काम किए हैं तो कम से कम पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों PRT टीचर की, यानी इसके साथ साथ क्या चाहिए, ctet भी चाहिए। इस चीज़ को ख्याल रखिएगा कि ctet भी चाहिए, ठीक है। PRT टीचर की बात करते हैं, PRT टीचर के लिए क्या क्वालिफिकेशन होता है, तो PRT टीचर में Vacancy है दोस्तों फिजिकल एजुकेशन मेल की, यानी मेल टीचर होना चाहिए फिजिकल एजुकेशन के लिए। डांस टीचर की Vacancy है हिंदी की, मैथ की और कोटे cottager in the primary classes, ठीक है, मतलब वहाँ पर प्राइमरी क्लासेस में इस तरह के Teachers की Vacancy है। एम पी ई एड की, यानी फिजिकल एजुकेशन की बात की, की जा रही है, मास्टर ऑफ फिजिकल एजुकेशन, ठीक है। Master degree in dance with the reputed university, ठीक है, और post graduate teacher in the क्या लिखा है, post graduate teacher in the maths in Hindi, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है देखिए कि अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी से डांस के में आपने कोर्स कर रखा है तो आप PRT टीचर में डांस के पद पर डांसिंग टीचर के रूप में यानी डांस टीचर में एप्लीकेबल है। साथ ही आपका अगर पोस्ट ग्रेजुएट है आप, यानी पीजी कर रखे हैं, एमए एमएससी एमकॉम, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है कम से कम एमएससी होना चाहिए मैथ के साथ, तब आप ही मैथ टीचर के लिए PRT में एप्लीकेबल है। अक्सर बहुत सारे जगह में क्या होता है दोस्तों, ठीक है, कि मैथ अगर आपका जाना चाहते हैं PRT में तो आपको कम से कम डीएलईएड होना ही चाहिए, ठीक है, और साथ ही ट्वेल्थ होना चाहिए, तो ये होता है। बट डीपीएस में ऐसा नहीं होता है। अगर आपको डीपीएस में नौकरी करनी है तो आपका पीजी होना चाहिए मैथ से, तब आप PRT बन सकते हैं। अब सोच लीजिए कैसा इसका रिक्रूटमेंट का प्रोसेस है। आप हिंदी के टीचर है फिर भी आपका पीजी होना ही चाहिए हिंदी में, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट जर्मन टीचर के बारे में, पाँच नंबर में। तो जर्मन टीचर में लिखा है देखिए, bachelor degree in German along with the education, ठीक है, डिग्री, यानी आपका जर्मन से बैचलर डिग्री होनी ही चाहिए। साथ ही आपका कितने साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी रेपुटेड इंस्टीट्यूट में जर्मन पढ़ाते हुए। तो चलिए देखते हैं और नीचे क्या लिखा हुआ है। तो नीचे लिखा हुआ है all the post preferred will be the given are consistently good academic records, मतलब आपके गुड एकेडमिक रिकॉर्ड्स होने चाहिए कोई भी पब्लिक स्कूल बैकग्राउंड के अकॉर्डिंग, यानी जिस पब्लिक स्कूल में आपने काम करा है तीन साल चार साल का एक्सपीरियंस, ठीक है, उसमें अच्छा रिकॉर्ड होना चाहिए आपके नाम पर, अच्छा होना चाहिए, वहाँ किसी भी तरह से कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए आपके पढ़ाई को लेकर। साथ ही computer working knowledge and fluency of the communication English are होना ही चाहिए, मतलब साथ ही आपको कंप्यूटर में ज्ञान होना चाहिए थोड़ा बहुत, और इसके साथ साथ आप इंग्लिश आपको अच्छी तरह से कम्युनिकेशन होनी चाहिए, मतलब इंग्लिश बोलना आपको आनी चाहिए। और लिखा हुआ है देखिए दोस्तों कि ctet और J TET is mandatory for the post of three and four, मतलब थ्री एंड फोर पोस्ट की बात कर रहा है, यानी बात कर रहा है आपका TGT और PRT, या अगर आप TGT और PRT बन रहे हैं तो आपके लिए ctet या फिर jtet होने ही चाहिए, ठीक है। इनमें से दो में से कोई भी आपका है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। और अब चलिए नीचे देखते हैं क्या लिखा है पे स्केल के बारे में, मतलब सैलरी कैसी होती है। तो as per DPS society rule, central government rules और allowances are Applicable for the all post, मतलब जितना भी पोस्ट दिया हुआ है ये सब सब में आपको जो सैलरी होगी वो अच्छी खासी रहती है दोस्तों। डीपीएस की सैलरी के लिए आपको बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अच्छी खासी सैलरी रहती है। अगर आप PRT की बात करें दोस्तों तो PRT टीचर में जो रेलवे का ग्रुप डी का सैलरी होता है उसके आसपास उससे कम ज़्यादा ही रहेगा, लेकिन कम नहीं रहेगा। अगर आप TGT टीचर की बात करें तो TGT टीचर में जो रेलवे का ग्रुप सी लेवल का पोस्ट होता है, ग्रुप बी ग्रुप सी, उसके आसपास आपकी सैलरी रहेगी। और अगर पीजीटी टीचर की बात की जाए तो एकदम आप बोल ही नहीं सकते, इतना पैसा मिलेगा कि आप किसी भी तरह से दूसरे जॉब के लिए बारे में नहीं सोचेंगे। और आप जानते ही हैं नोबल प्रोफेशन है Teachers, तो कोई दिक्कत है ही नहीं। और चलिए देखते हैं कि अप्लाई आप कैसे कर सकते हैं। तो आप अप्लाई करेंगे कि application with the recent passport size photograph, जो एप्लीकेशन आप भरेंगे इसका जो आप एप्लीकेशन मिलेगा इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जाएंगे तो एप्लीकेशन एक देखने को मिलेगा, वो एप्लीकेशन को डाउनलोड करने हैं या फिर अपने से कोई एप्लीकेशन लेना है जिसमें कुछ बेसिक डिटेल्स आपका बना हुआ रहेगा, जैसे नाम, पता, पापा का नाम, ईमेल आईडी, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और डिस्क्रिप्शन लास्ट में नीचा हुआ नीचे लिखा हुआ डिक्लेरेशन, ठीक है, वो सब सब उसमें फ़ोटो लगानी होनी है आपकी। और साथ ही इस जो ईमेल आईडी आपको दिया हुआ है यहाँ पर D P S at the rate D H N D P S at the rate Gmail dot com, उस पर आपको ईमेल कर देना है। और या फिर प्रिंसिपल लिखा है posted on the principal at the effort aforesaid mention address, मतलब जो आपको एड्रेस यहाँ पर दिया गया है देखिए, ठीक है, इस एड्रेस में यानी post office I S M Dhanbad eight two six zero zero four Jharkhand, इस एड्रेस में आपको टू द प्रिंसिपल करके, जो कि प्रिंसिपल का यहाँ पर आपको दिख रहा होगा डॉक्टर सरिता सिन्हा, ठीक है, इसके नाम पर आपको भेज देने हैं। और कब भेजना है तो 10 दिनों के अंदर, ठीक है, विद इन टेन डेज, 10 डेज के अंदर। अब ये जो आ, आ, आया है नोटिफिकेशन दोस्तों, ये आपका 7 तारीख का डेट का है, 7 फरवरी का। तो 7 फरवरी से 10 दिन जोड़ लीजिए, मतलब 17 फरवरी तक आपका लास्ट डेट है, ठीक है। मतलब आज अधिक से अधिक आप 16 फरवरी तक भेज ही दीजिए तो आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद रहेगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाद में क्या भेजना, अगर भेजना ही है, पहले भरना है तो थोड़ा पहले भर दीजिए। तो ये सब आपका डिस्क्रिप्शन में लिखा होना चाहिए, आप इस तरह से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। अगर आप Teachers के बारे में कुछ भी जानकारी लेना चाहते हैं और उसके रिगार्डिंग आपको कुछ भी पूछना है तो आप चैनल पे कमेंट कर सकते हैं। जहाँ तक है वीडियो पे कमेंट कीजिए। और हाँ, अगर आप लाइक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है। फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। बीएड के रिगार्डिंग जो भी डाउट है आप कमेंट कर सकते हैं, मैं जहाँ तक संभव होगा आपकी हेल्प करूँगा। Bye bye, take care.